I am Dr. Pratap Singh Panwar from NBAJ Karnal. I am associated with my government as top volunteer since last two year. प्रधानमंत्री जी, मेरा सवाल है, Good Governance से आपका क्या अभिप्राय है? कुछ लोग कहते हैं कि Good Governance Bad Politics है, और क्या आप Good Governance को रोजमर्रा की चर्चा का विषय बनाने में सफल हुए हैं?
हमारे देश में लोकतंत्र का एक सरल अर्थ ये हो गया कि एक बार वोट दे दो और फिर पांच साल के लिए उनको कॉन्ट्रैक्ट दे दो कि बस ये तुमको दिया, अब तुम्हारी जिम्मेवारी है, सारी समस्याओं का समाधान कर दो। और अगर पांच साल में कुछ कमी रही तो फिर वोट देकर के दूसरा कॉन्ट्रैक्टर ढूंढ लेंगे और उसको कहेंगे देखिए उसने नहीं किया, तुम कर दो। सिर्फ वोट देकर के सरकार चुनना, अगर लोकतंत्र वहां पर सीमित हो जाता है तो लोकतंत्र का जो स्पिरिट है वो कभी पनप नहीं सकता है। और इसलिए पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी, जन भागीदारी वाला लोकतंत्र, ये सबसे बड़ी भारत जैसे विशाल देश में आवश्यकता है। टेक्नोलॉजी के कारण ये सहज संभव हुआ है। आज जो स्वच्छ भारत अभियान चल रहा है वो जन भागीदारी का उत्तम उदाहरण है। लोग अपने आप, संगठन, नेता, सब लोग कुछ न कुछ करने का प्रयास करते हैं। आपका सवाल था Good Governance. हमारे देश में माना गया है Good Governance is a bad politics. ये सही है कि ज्यादातर राजनीति में चुनाव जीतने के बाद सरकारों का इस बात पर ध्यान रहता है कि वे अगला चुनाव कैसे जीते, और इसलिए उनकी योजनाओं की प्रायोरिटी उसी बात में रहती है कि भाई अपना जनाधार कैसे बढ़ाएं और अधिक वोट पाने के क्या रास्ते खोजें। और उसके कारण जिस उद्देश्य से कारवां चलता है वो कुछ ही कदमों पर जाकर के लुढ़क जाता है। और उसके कारण हमारे देश में good governance, establishment of institutions, checks and balance की व्यवस्था, हर स्टेज पर स्क्रूटिनी, रिस्पॉन्सिबिलिटी विथ अकाउंटेबिलिटी, इन चीजों के प्रति उदासीनता प्रवेश कर गई। देश में बदलाव लाने के लिए जितना महात्म्य नीतियों का है, निर्णयों का है, उतना ही महात्म्य लास्ट माइल डिलीवरी का है। आपने जो सोचा, समझा, निर्णय किया, धन लगाया, अगर उसके लाभार्थी तक वो पहुंचता नहीं है, आपने जो योजना बनाई वो योजना का अगर लाभ नहीं मिलता है तो कुछ दिनों के लिए तो वाहवाही हो जाती है कि सरकार ने अच्छा निर्णय किया, एडिटोरियल भी लिखे जाएंगे, हेडलाइन न्यूज भी बन जाएगी। लेकिन अगर हम Good Governance पर बल नहीं देंगे तो सामान्य मानवी के जीवन में बदलाव नहीं आएगा। मान लीजिए सरकारी खजाने से पैसे खर्च करके एक बहुत बढ़िया अस्पताल बन गया, बहुत बढ़िया इमारत बन गई, उत्तम से उत्तम संसाधन वहां लगाए गए, साधन लाए गए, टेक्नोलॉजी लाई गई, लेकिन वहां जो मरीज आता है, अगर उस मरीज को इसका लाभ नहीं मिलता है, एक कमरे से दूसरे कमरे उसको भटकना पड़ रहा है, इमरजेंसी का पेशेंट आया है, कोई देखने वाला नहीं है, तो इतना डेवलपमेंट होने के बाद भी, इतना धन लगाने के बाद भी, इतना बढ़िया अस्पताल बनाने के बाद भी लैक ऑफ Good Governance, ये अरबों खरबों रुपया बेकार जाते हैं। और इसलिए डेवलपमेंट एंड Good Governance, इन दोनों का संतुलित संबंध रहना चाहिए, तभी जाकर के सामान्य मानवी को लाभ होता है। Good Governance हमारे देश में एक दुर्भाग्य है, कुछ ओपिनियन मेकर किसी पंचायत में कुछ हो जाए तो भी प्रधानमंत्री को पूछेंगे, नगर पंचायत में हो गया तो भी प्रधानमंत्री को पूछेंगे, जिला परिषद में हो गया तो भी प्रधानमंत्री का जवाब मांगेंगे, नगर पालिका में हो गया तो भी प्रधानमंत्री जवाब दे, महानगर पालिका में हो गया तो भी मत प्रधानमंत्री जवाब दे, राज्य में हो गया तो भी प्रधानमंत्री जवाब दे। पॉलिटिकली तो ठीक है, टीआरपी के लिए भी शायद ठीक होगा, और प्रधानमंत्री को तकलीफ हो वो कोई बुरी चीज नहीं है, लोकतंत्र में होनी भी चाहिए और मेरे जैसे को ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन उसका दुष्परिणाम ये होता है कि पंचायत अपनी जिम्मेवारी फील ही नहीं करता है। नगर पंचायत को लगता है मेरी जिम्मेवारी नहीं है, नगर पालिका को लगता है मेरी नहीं, महानगर पालिका को लगता है मेरी नहीं, राज्यों को लगता है मेरी नहीं, और उसके कारण गवर्नेंस को बहुत बड़ा नुकसान होता है। Good Governance के लिए पहली आवश्यकता है जिस जिसकी जो जिम्मेवारी है उससे उस जिम्मेवारी का हिसाब मांगना चाहिए, न नीचे हिसाब मांगना चाहिए, न ऊपर मांगना चाहिए, सीधा सीधा उससे मांगना चाहिए, तब सुधार होगा।
सुधार तब होगा। और इसलिए good governance and people awareness and opinion maker ये बहुत आवश्यक है कि जिसकी जिम्मेवारी हो उसकी जवाबदेही हो। ये एक बहुत अनिवार्य है। दूसरा, Good Governance में मेरा मत है, कभी-कभी समस्याओं की जड़ में सरकार स्वयं होती है। मैं जानता हूं, ये मैं बोलता हूं, उसके कारण क्या-क्या होगा। सरकार जितनी निकल जाए उतना ही जनता सामर्थ्यवान बनेगी और जनता राष्ट्र को जो चाहिए वो दे सकती है। सरकार हर जगह पे आड़े आने की जरूरत नहीं है, लेकिन अंग्रेजों के जमाने से ये आदत बनी हुई है। इसको बदलना कठिन काम होने के बावजूद भी Good Governance के लिए ये बदलाव जरूरी है। सरकारों ने अपने आप को बदलना होगा। रुकावटें पैदा करे, जनता को बार-बार हमारे पास आना पड़े, हमसे हिसाब मांगना पड़े, ऐसी स्थिति क्यों होनी चाहिए? अब आप सिंपल सी बात है, आज जेरोक्स का जमाना हो, टेक्नोलॉजी आ गई, लेकिन उसके बावजूद भी हम सर्टिफिकेट अटैच करने के लिए उसको आग्रह करते थे, कॉर्पोरेटर का साइन ले आओ, एमएलए का साइन ले आओ, एमपी का साइन ले आओ, तहसीलदार का साइन ले आओ। वो बेचारा साइन लेने के लिए घूमता फिरता था। हमने आकर के निर्णय किया, भाई जनता पे भरोसा करो ना, जेरोक्स मशीन है वो जेरोक्स करके भेज देता है, जब फाइनल जॉब मिलेगा तब ओरिजिनल सर्टिफिकेट देख लेना, टैली कर लेना। Good Governance में प्रोसेस कम हो, सामान्य नागरिक को कोई भी चीज आसानी से पता चल जाए, ये हम सहज रूप से डेवलप करने के पक्ष के हैं। ये ठीक है कि भारत सरकार को तत्काल नागरिकों से संबंध उतनी मात्रा में नहीं आता है जितना राज्यों को आता है और जितना महानगर पालिका को आता है, लेकिन फिर भी अभी हमने एक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का अभियान चलाया, राज्यों के बीच कंपटीशन की, कि सारे लाइसेंस वाइसेंस के चक्कर को थोड़ा कम करो भाई। सेंसिटाइज किया, उनको समझाया और मैं खु-, मुझे खुशी है कि देश के कई राज्य जिनको कभी हम डेवलप स्टेट नहीं मानते हैं, उन्होंने इनिशिएटिव लिया, अच्छे राज्यों ने इनिशिएटिव लिया और कई प्रोसेस को छोटा कर दिया, सिंपल कर दिया और टेक्नोलॉजी बेस कर दिया। Good Governance का अनुभव होने लगा। सामान्य मानवी की आवश्यकता है। अभी जैसे हमने इनाम नाम की योजना बनाई है, ई मंडी, आज किसान को कितने रुपये में माल बेचना चाहिए वो कोई और तय करता था। आज टेक्नोलॉजी एंड Good Governance के माध्यम से किसान खुद तय करेगा कि मुझे कहां बेचना है, कितने दाम से बेचना है, किसान का फायदा होगा। और इसलिए Good Governance की ये आवश्यकता है। दूसरा, लोकतंत्र में सबसे बड़ी अगर कोई महत्वपूर्ण एक ताकत मैं मानता हूं तो वो है ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम। क्या सरकार जनता की आवाज सुनती है? सुनती है तो उस पर जिम्मेवारी के साथ रिस्पॉन्स करती है। हमारी Good Governance की आवश्यकता है और अभी बहुत कुछ करना है। सामान्य से सामान्य नागरिक की शिकायत ये सुनने की उत्तम से उत्तम व्यवस्था होनी चाहिए और टाइम फ्रेम में, निर्धारित समय सीमा में उसको उसका रिस्पॉन्स मिलना चाहिए। उसकी कठिनाइयां हैं तो उसमें से उसको बाहर निकालने के लिए सरकारी व्यवस्था ने उंगली पकड़ करके उसकी मदद करनी चाहिए, उसको चुप नहीं करना चाहिए। Good Governance की दृष्टि से इस दिशा में हम काम कर रहे हैं और जितनी ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम, मैं अभी इन दिनों हर महीने एक प्रगति का कार्यक्रम करता हूं। सभी सेक्रेटरी, सभी चीफ सेक्रेटरी राज्यों के बैठता हूं, जनता की जो बातें मेरे पास आती है मैं सीधा उनसे पूछता हूं। इश्यू एक उठाता हूं लेकिन एड्रेस पूरी सिस्टम को करता हूं। अगर किसी ने पेंशन को लेकर के शिकायत की तो पेंशन के जितने मसले हैं सब पर मैं दबाव डाल करके कहता हूं कि क्यों नहीं हुआ, कैसे नहीं हुआ, टाइम फ्रेम में कैसे करोगे। तो Good Governance के लिए हम कुछ इनिशिएटिव ले रहे हैं और मुझे विश्वास है कि हमारी बहुत सारी समस्याओं का समाधान Good Governance से होता है।